Hello everyone, in this class we are going to discuss the topic power interest matrix. इस टॉपिक में आप कैटेगराइज कर सकते हैं स्टेक होल्डर्स को based on the power and interest they have in the organisation. यहाँ पे आपके पास चार कैटेगरीज आती हैं, category A, B, C, D. तमाम कैटेगरीज में आपके पास अलग-अलग स्टेक होल्डर्स मौजूद होते हैं based on the power and interest they have in the organisation. Category A में आपके पास वो स्टेक होल्डर्स आ जाते हैं जिनकी ऑर्गेनाइजेशन में पावर भी हाई होती है, इंटरेस्ट भी हाई होता है। कैटेगरी बी में आपके पास वो स्टेक होल्डर्स आ जाते हैं जिनकी ऑर्गेनाइजेशन में पावर तो हाई होती है लेकिन इंटरेस्ट लो होता है। कैटेगरी सी में आपके पास वो स्टेक होल्डर्स आ जाते हैं जिनकी ऑर्गेनाइजेशन में पावर तो लो होती है लेकिन इंटरेस्ट हाई होता है। कैटेगरी डी में आपके पास वो स्टेक होल्डर्स आ जाते हैं जिनकी ऑर्गेनाइजेशन में पावर भी लो होती है और इंटरेस्ट भी लो होता है। सवाल ये उठता है कि सर ऑर्गेनाइजेशन में इन्हें किस तरीके से ट्रीट किया जाता है। तो सबसे पहले बात करेंगे कैटेगरी ए की, जिसमें स्टेक होल्डर की पावर और इंटरेस्ट दोनों हाई थे। यहाँ पे ये आपके की प्लेयर्स हैं, ये आपके लिए सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, तो आप इन्हें मैनेज करते हैं क्लोजली, आप इन पे सबसे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करते हैं। अगर मैं बात करता हूँ कैटेगरी बी की, तो यहाँ पे आपके पास वो स्टेक होल्डर्स हैं जिनकी पावर तो ज़्यादा है लेकिन इंटरेस्ट कम है। इंटरेस्ट कम होने की वजह से आप इन्हें सिर्फ सेटिस्फाई कर देंगे जब ज़रूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि इनकी पावर ज़्यादा है, तो इनका काम ऑर्गेनाइजेशन में बार-बार इंटरवीन या इंटरफेयर करना नहीं होता, लेकिन जब ये करेंगे तो इनका इम्पैक्ट ज़्यादा होता है ऑर्गेनाइजेशन में, तो आप इन्हें सिर्फ सेटिस्फाई कर देते हैं। कैटेगरी सी में आपके पास वो स्टेक होल्डर्स आ जाते हैं जिनकी पावर कम है लेकिन इंटरेस्ट ज़्यादा है। इंटरेस्ट ज़्यादा है का मतलब ये है कि इन्हें इंटरफेयर करने की आदत होती है, तो इनके इंटरफेरेंस की वजह से आप इन्हें कॉन्स्टेंटली इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देते हैं। आप इन्हें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देते हैं, ये सेटिस्फाई हो जाएंगे। कैटेगरी डी में आपके पास वो स्टेक होल्डर्स हैं जिनकी पावर भी कम है और इंटरेस्ट भी कम है। पावर और इंटरेस्ट दोनों कम होने की वजह से आप इन पे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करेंगे, आप इन्हें सिर्फ मॉनिटर कर रहे होंगे। सर कैसे मॉनिटर कर सकते हैं? आप इन पे कुछ चेक एंड बैलेंस लगा दें, जैसे कि सीसीटीवी कैमरा। इस तरीके से आप इन्हें, अ, सिर्फ मॉनिटर कर लेंगे और आपने सीखा कि हर कैटेगरी ऑफ स्टेक होल्डर को आप किस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं based on the power and interest they have in the organisation. अब एक और सवाल उठता है, वो सवाल ये है कि आपके पास इतने सारे स्टेक होल्डर्स मौजूद थे, जैसे कि ओनर्स, जैसे कि executive directors, employees, non executive directors, suppliers, customer, government, competitors, इसके अलावा लेंडर्स, आपके पास इतने सारे स्टेक होल्डर्स मौजूद थे। तो सवाल ये उठता है कि तमाम कैटेगरीज में आप इन स्टेक होल्डर्स को कैसे प्लेस करोगे। यहाँ पे रूल ऑफ थंब ये है कि कोई भी स्टेक होल्डर किसी भी कैटेगरी में परमानेंटली स्टे नहीं कर सकता। ये स्विच करेंगे, ये स्विच करेंगे based on the situation they are in.
अगर सिचुएशन इनके फेवर में है तो ये कैटेगरी ए में भी आ सकते हैं, सिचुएशन इनके फेवर में नहीं है तो ये कैटेगरी डी पे भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे रूल ऑफ थंब ये है कि कोई भी एक स्टेक होल्डर परमानेंटली किसी एक कैटेगरी में स्टे नहीं कर सकता। इसकी मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। लेट्स से एक ऑर्गेनाइजेशन में आपके पास यूजुअली जो लोअर लेवल स्टाफ होता है, जो लोअर लेवल एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो यूजुअली कैटेगरी डी में पाए जाते हैं। यानी कि ऑर्गेनाइजेशन में इनकी पावर भी कम है और ऑर्गेनाइजेशन में इनका, अ, इंटरेस्ट भी कम है, स्टेक भी कम है। हुआ ये कि आपके पास जो लोअर लेवल स्टाफ में एक लेबर एक प्लांट पे काम कर रहा था, उस साइट पे एक्सीडेंट हो गया और वो लेबर इंजर्ड हो गया। अब लेबर जैसे ही इंजर्ड हुआ तो कैटेगरी डी से उठ के वो कैटेगरी ए में चले गया। क्यों? क्योंकि इसकी पावर भी बढ़ गई, इसका इंटरेस्ट भी बढ़ गया। इंटरेस्ट इस तरीके से बढ़ जाएगा कि ये ऑर्गेनाइजेशन से बहुत सारे पैसे कलेक्ट कर सकता है इस एक्सीडेंट की बेसिस पे, और पावर ऐसे बढ़ गई कि इसके पास अब पावर है कि ये लीगल ऑप्शंस अप्लाई कर सकता है वो पैसे क्लेम करने के लिए। अब इसका इंटरेस्ट भी हाई हो गया, पावर भी हाई हो गया, ये फॉरेन कैटेगरी डी से कैटेगरी ए पे चले गया। तो अब होगा ये कि इसे ट्रीट करने के लिए, इसे मैनेज करने के लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट्स जुड़ जाएंगे। जैसे कि वो जो प्लांट था उसका मैनेजर इसमें आ जाएगा, इन्वॉल्व हो जाएगा, ऑपरेशंस मैनेजर इन्वॉल्व हो जाएगा, इसके अलावा फाइनेंस डिपार्टमेंट इन्वॉल्व हो जाएगा, लीगल डिपार्टमेंट इन्वॉल्व हो जाएगा, जो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट ने इसे हायर किया था वो डिपार्टमेंट इन्वॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे सब ने इस सिचुएशन को मैनेज किया क्लोजली, और जैसे ही ये सिचुएशन जो है ठंडी हो गई और उसके बाद एम्प्लॉय ने एन डी ए साइन कर लिया, नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट साइन कर लिया, तो होगा ये कि वो एम्प्लॉय, वो lower level staff again category D में आ जाएगा। तो इस एग्जाम्पल से आपको पता चला कि आपके पास जितने भी स्टेक होल्डर्स होते हैं वो परमानेंटली किसी भी कैटेगरी में सर्वाइव नहीं करते, स्टे नहीं करते, बल्कि वो स्विच करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं based on the situation they are in. I hope आपको पावर इंटरेस्ट इंडेक्स या मैट्रिक्स समझ आ गया होगा। Thank you so much.